हेलो फ्रेंड्स, आज जो हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आपने टाइटल थंबनेल में देख लिया होगा, इज प्राइम नंबर को हम फिल्टर करेंगे। और सबसे चैलेंजिंग बात यह है कि इज प्राइम नाम से कोई फंक्शन Power Query में नहीं होता है। तो किस तरह से हम एक Custom function बनाएंगे और उसकी हेल्प से ये काम करेंगे, चलिए देखते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर मैं, मैंने एक power bi की फाइल ओपन की हुई है, अभी ब्लैंक है, कुछ नहीं है। तो हम एक सैम्पल डेटा सेट से स्टार्ट करते हैं। इस फाइल को मैं ओपन कर लेता हूँ, ट्रांसफॉर्म। ओके, फॉर एग्जांपल के लिए यही मेरी फाइल है यहाँ पर। ओके, और इस फाइल के अंदर मुझे क्या करना है, फॉर एग्जांपल के लिए यूनिट सोल्ड, जो ये यूनिट सोल्ड है, और इसको पहले मैं होल नंबर कर देता हूँ। ओके, तो जी ये जो यू, तो जो ये यूनिट सोल्ड है, इसको फॉर एग्जांपल के लिए मुझे सिर्फ prime numbers फिल्टर करने हैं, तो वो क्वांटिटी चाहिए जो सिर्फ prime numbers हैं, राइट। तो पहले हमें समझना होगा कि prime numbers क्या होते हैं। Prime numbers वो नंबर्स होते हैं जो सिर्फ अपने नंबर से और एक से डिवाइड होते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए अगर हम 11 लेते हैं तो 11 जो है सिर्फ 11 से और एक से ही डिवाइड किया जा सकता है और किसी और से डिवाइड नहीं किया जा सकता। इसका मतलब यह है कि कोई रिमाइंडर नहीं बचना चाहिए, पूरा पूरा जो डिवाइड हो हम उसकी बात कर रहे हैं, तो वो हमारा प्राइम नंबर होता है। और ऐसा कोई ऐसा कोई फंक्शन नहीं है यहाँ पर जिससे हम इस तरह फ़िल्टर कर पाएँ। जैसे इज ऑड इज नंबर होता है, ऐसी is prime number power query में नहीं है। तो इसे हम सॉल्व करेंगे Custom function बना करके। ओके, तो Custom function बनाने से पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक ब्लैंक क्वेरी लेते हैं और एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए वो नंबर अगर बारह है, ठीक है, तो मैं इसे ओके करता हूँ, तो ये नंबर बारह यहाँ पर आ गया। अब हम ये चेक करेंगे कि ये जो बारह है वो प्राइम नंबर है या नहीं। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक लिस्ट रेडी करते हैं। लिस्ट कहाँ से कहाँ तक की, एक से लेकर के बारह तक की, यानी कि एक लिस्ट जो भी नंबर हमारा है एक से लेकर के उस नंबर तक एक लिस्ट होनी चाहिए। और उस हर लिस्ट में से हम एक एक करके हम एक एक करके इनको डिवाइड कराएंगे और जहाँ जहाँ पर रिमाइंडर नहीं बचेगा उनको सम करेंगे और फिर देखेंगे, ठीक है। तो समझाता हूँ मैं। तो सबसे पहले हमारा चैलेंज है कि एक लिस्ट रेडी करें। तो एक काम करते हैं, एक नया स्टेप लेते हैं और ऑब्वियसली आपको मालूम होगा कि कोई भी लिस्ट जो बनती है वो कुछ इस तरह से बनती है। तो हम एक मिनिमम नंबर डालते हैं और दो बार डॉट डालते हैं और फिर एक मैक्सिमम नंबर डालते हैं। तो मान लीजिए अगर मैं बारह लेता हूँ तो मैं ओके करता हूँ, देखिए तो लिस्ट जो बनी है वो एक से लेकर के बारह तक बनी है। पर हमें ये डायनामिक चाहिए, मुझे एक से बारह नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि जो यहाँ पर नंबर सेलेक्ट हो और बाद में हम इसे पैरामीटर में डाल करके क्वेरी में ले लेंगे। तो मतलब कि ये जो नंबर है ऊपर, उस नंबर तक ही लिस्ट बननी चाहिए। तो क्या करते हैं, इस 12 की जगह पर हम लिखते हैं सोर्स। ये वो स्टेप है जो उस नंबर को डिफाइन कर रहा है। ठीक है, कोई चेंजेस नहीं हुआ। अब देखिए, अगर मैं इस नंबर को 104 कर देता हूँ तो अब देखोगे कि लिस्ट जो है वो एक से लेकर के 104 तक हो गई है, राइट। तो अब क्या करते हैं, इस लिस्ट को कन्वर्ट करते हैं हम, ठीक है, इस लिस्ट को कन्वर्ट करते हैं टेबल में। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया हुआ है और ट्रांसफॉर्म और इसे टेबल कर लेते हैं, राइट। अब ये टेबल में कन्वर्ट हो गई है। अब यहाँ पर मुझे इसके जो सामने एक नंबर चाहिए वो कौन सा नंबर चाहिए, इस लिस्ट का मैक्सिमम, या हम कह सकते हैं सोर्स में जो है वही चाहिए। सिंपल एक ऐड कॉलम कीजिए और अब सोर्स वाला जो टेक्स्ट है सोर्स वो लिख लीजिए और ओके कर देते हैं। देखिए सोर्स आ गया, यानी कि नंबर 104 तक था तो सबके आगे 104 आ गया। अब देखो अगर मैं इस नंबर को चेंज कर दूं, देखिए 18 तक वैल्यूज आ गई और सबके आगे 18 आ गया। अब मैं हर एक एक लाइन बाई लाइन इसमें मल्टीप्लाई करा के देखूंगा कि कुछ बचेगा या नहीं, रिमाइंडर बचता है या नहीं। तो इसके लिए फंक्शन होता है मोड, ठीक है। मोड जो क्या होता है, मोड भी एक सिंपल डिवाइड होता है, लेकिन वो उसका रिमाइंडर देता है, राइट, ना कि उसका डिवाइड आंसर। तो अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो मतलब ऑब्वियसली बात है कि वो डिवाइड हो चुका है पूरे तरीके से, और अगर कुछ बचता है तो वो वैल्यू हो जाती है, राइट। तो इस कॉलम ऊपर मैं क्लिक करके मैं लगाता हूँ ऐड कॉलम, और इंफॉर्मेशन में देखो is even is odd है, पर देखो इज प्राइम नहीं है यहाँ पर। हाँ, तो मैं स्टैंडर्ड में जाता हूँ और ये है वो मॉड्यूलो। अब ये क्या कहना है कि मुझे एक कस्टम वैल्यू से यानी कि कस्टम कॉलम से मल्टीप्लाई कराना है। देखिए अब ये तो मल्टीप्लाई हो गया, पर अगर हम इसको ये, ये गलत तरह से डिवाइड हुआ है, क्योंकि देखो अगर मैं इसको 18 को 1 से डिवाइड करूं, 1 को 18 से डिवाइड करता हूं तो ये 1 आ रहा है, तो ये कुछ गलत है यहाँ पर। अगर हम 9 देखूं तो 9 में क्या आ रहा है, 9 में आ रहा है 9, क्योंकि मैंने 9 से डिवाइड किया है इसको। एक्चुअली यहाँ पर इनको अपोजिट करना है मुझे, ये गलत आ रहा है, इसको आगे और इसको पीछे, ठीक है। अब देखिए अब ये ठीक आ रहा है कि जब मैंने इसको 1 से डिवाइड किया तो ये 0 आया, रिमाइंड, ये रिमाइंडर है, राइट। तो 2 से डिवाइड किया तो दो, तो 9 बार ये कट गया पूरा और ये बचा 0। यहाँ पर जो 4 से डिवाइड किया है तो चार कम चार चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, ठीक है, सोलह हो गया तो दो बच गए तो ये दो रिमाइंडर है इसका। देखिए, यानी कि अब ये रिमाइंडर्स बचे हुए हैं। अब देखिए, अगर प्राइम नंबर होगा तो प्राइम नंबर में सिर्फ़ दो बार ही ज़ीरो आएगा, एक बार वो खुद की वैल्यू से और दूसरी बार जब वो एक से डिवाइड करेंगे, क्योंकि हम ये हमें पता है कि हम एक से किसी को डिवाइड कर सकते हैं। तो अगर अब मैं इसको फ़िल्टर कर लूँ तो देखो एक काम तो हो गया ये इस तरह से करना। अब इसी वाले कॉलम को मैं फ़िल्टर कर लेता हूँ, मुझे सिर्फ़ क्या चाहिए, ज़ीरो चाहिए, राइट। ये अब जो नंबर ऑफ़ रॉज हैं ये अगर दो से ज़्यादा हैं तो ऑब्वियसली बात है ये नंबर जो है प्राइम नहीं है। तो मैं इसे काउंट करता हूँ, तो काउंट करने के लिए मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ काउंट रॉज फार्मूला, या फिर ट्रांसफॉर्म में जाके ये काउंट रॉज ये रहा, मैं क्लिक किया। अब देखो अब कुछ नहीं आया, एक रिजल्ट आ गया सिक्स। यानी कि देखो अगर मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के ग्यारह करता हूँ तो देखो अगर आंसर क्या आएगा, आंसर आएगा टू, क्योंकि एक प्राइम नंबर है। इस तरह से अगर मैं सेवन करता हूँ, सेवन भी एक प्राइम नंबर होता है, तो लास्ट में देखो आ रहा है टू। लेकिन अगर कोई वैल्यू वो एग्जाम्पल के लिए फोर्टी टू, ठीक है, ये एक प्राइम नंबर नहीं है, देखिए ये आ रहा एट। अब हम किसी तरीके से इस पर फिल्टर लगा करके इसको देखेंगे नंबर्स, ठीक है। तो इससे पहले हम यहाँ पर ये टेबल हो गई, अब इसको कर, कन्वर्ट करते हैं हम वापस टेबल में, ठीक है। अब ये टेबल बन गई। अब इस टेबल में मुझे एक कॉलम ऐड करना है, जो एक्चुअली वो सिर्फ एक कंडीशन है, इफ़ कंडीशन लगा सकते हैं हम। तो वो कॉलम ऐड करना है यहाँ पर, और वो कॉलम क्या देगा, it is if this column हो ग्रेटर देन टू, टू से अगर ग्रेटर देन हो तो ऑब्वियसली बात वो है कि वो इवन नंबर, वो सॉरी प्राइम नंबर नहीं है। तो मैं लिख देता हूँ नॉट ए प्राइम, ठीक है। और यहाँ पर ये गलत हो गया, यहाँ पर जो इफ़ थोड़ा अलग चलता है, यहाँ मैं देन लगाना पड़ता है। If column name greater than two हो तो not a prime number, else else prime, ठीक है, not a prime and prime. अब मैं इसे ओके करता हूँ, सॉरी ये शायद मैंने इफ़ का सिंटैक्स ये है, ओके किया। अब देखिए एट जो है नॉट ए प्राइम है, बिल्कुल करेक्ट हमने दिया है। अब मुझे ये फालतू कॉलम नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये वैल्यू चाहिए, राइट। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, इसको ही मैं सेलेक्ट करता हूँ, रिमूव अदर कॉलम्स करता हूँ, तो अब यही कॉलम बचेगा मेरे पास। और अब इसको इतने सारे करने बजाय मुझे सिर्फ एक वैल्यू चाहिए, तो मुझे क्या करना है, इसमें लास्ट में आकर के कॉलम सेलेक्ट करना है। कॉलम का नाम है कस्टम, ठीक है, ये कॉलम हो गया।
और उसके बाद वैल्यू सेलेक्ट करनी तो वैल्यू देंगे हम करली ब्रेसेस में, पहली वैल्यू ज़ीरो है। ओके क्या देखिए ये अब ये वैल्यू बची नॉट ए प्राइम। अब मैं सोर्स चेंज करता हूँ, मैंने सोर्स डाला है एग्जाम्पल के लिए 17, तो आंसर क्या आता है, ये प्राइम है, राइट। तो ये बिल्कुल ठीक आ गया। फॉर क्वेरी हमने बना ली है। अब इस क्वेरी को फंक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे वो देखते हैं। देखिए मैं हमेशा कहता हूँ कि सबसे पहले इस क्वेरी को आप डुप्लीकेट कीजिए, क्योंकि सारी मेहनत खराब हो सकती है अगर हमने इसमें ही छेड़छाड़ी शुरू कर दी तो। ठीक है, इसका नाम चेंज कर लेते हैं, रीनेम करते हैं। ये है हमारा इज प्राइम फंक्शन, ओके, इसका नाम ये देते हैं और फिर जाते हैं एडवांस एडिटर में। ये हो गया एडवांस एडिटर, ये हमारा वो कोड है, यानी कि ये वो सोर्स ले रहा है और इसके हिसाब से ये कन्वर्ट करके यहाँ पर वो बता रहा है कि प्राइम है या नहीं है। अब क्या करते हैं हम, इसके ऊपर एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं, ठीक है, यहाँ पर डालते हैं कॉलम, कॉलम टू चेक, ठीक है, ये वेरिएबल बना देते हैं। तो ये वो कॉलम होगा जिसमें हमें ये सब चेक करना है। और अब एस लिखना है, और क्योंकि ये वेरिएबल टाइप नंबर है तो नंबर हो गया। अब यहाँ पर हम लिखेंगे एक बार इक्वल टू और ग्रेटर देन, ठीक है। अब देखो ये बिल्कुल सही चल रहा है, पर अभी काम नहीं करेगा क्योंकि हमें यहाँ पर वैल्यू फिक्स है, 17 है। तो इस 17 की जगह पर मुझे ये जो कॉलम है, वैल्यू है, वो यहाँ लिख देनी है, ठीक है। अब जो भी वैल्यू यहाँ पर आएगी वो यहाँ पर आएगी, उसके साथ ये सारा फॉर्मूला काम करेगा। अब मैंने इसे ओके किया, अब देखिए ये फंक्शन बन चुका है। अब इस फंक्शन को चेक करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर वैल्यू डालते हैं और फिर इन्वोक करते हैं। देखिए ये फंक्शन बन गया, देखो ये फॉर्मूला बन गया पंद्रह नॉट ए प्राइम। अब मैं इसको करता हूँ अठारह, ये भी नॉट ए प्राइम, इक्कीस, इक्कीस भी नॉट ए प्राइम, ग्यारह देखते हैं भाई, ग्यारह तो प्राइम होता है, राइट। और लास्ट में वन वन सेवन सेवन देखते हैं ये नंबर प्राइम है, ये भी ठीक है, ये भी नॉट ए प्राइम है। थ्री ये भी नॉट ए प्राइम है। छः जो है नॉट ए प्राइम नंबर है, और नाइन की तो नाइन भी प्राइम नंबर नहीं है। तो फंक्शन हमारा काम कर रहा है, ठीक है। तो अब ये जो फंक्शन है इसको हम यूज़ कर सकते हैं अपनी क्वेरी के अंदर। तो मैंने फॉर एग्जांपल के लिए मुझे ये कॉलम चेक करना है, तो अब मैं एक कॉलम क्रिएट कर सकता हूँ, सिंपल ऐड कॉलम, और ये जो नया फंक्शन मैंने बनाया है इज प्राइम, इसको सिलेक्ट करते हैं। अब देखिए पैरामीटर क्या आ रहा है इसका, कॉलम टू चेक, जो हमने वहां डाला था। तो कॉलम मुझे चेक करना है यूनिट सोल्ड और ब्रैकेट क्लोज और ओके। तो देखो ये आंसर क्या देगा, वो अगर प्राइम है या नॉट प्राइम है तो सब कुछ आ गया। अब हम इजीली फिल्टर कर सकते हैं। मेरे पास ये प्राइम वैल्यूज़ हैं, ये मैंने यहाँ फिल्टर कर ली और फिर इस कॉलम को रिमूव कर दो तो ये सिर्फ प्राइम नंबर ही डेटा में है। और अब इसे हम लोड कर देते हैं। ओके, तो देखा आपने कि किस तरह से हमने इसको एक कस्टम टेक्निक के हेल्प से इसे हमने सॉल्व किया है। आपकी भी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।